कर्ज माफी मुआवजा व बीमा क्लेम से वंचित किसानों में सरकार के प्रति नाराजगी। महावीर मूंडली मांगरोल संयुक्त किसान संघर्ष समिति विधानसभा अंता मांगरोल के बैनर तले संचालित किसान जन जागरण अभियान के समापन पर कृषि उपज मंडी मांगरोल में आयोजित विधानसभा क्षेत्र के किसान प्रतिनिधियों की बैठक में केंद्र व राज्य सरकार द्वारा गत चुनावों में किसानों की कर्ज माफी का वादा कर पाँच साल बाद भी उक्त वादे पर अमल नहीं होने पर किसानों ने गहरी नाराजगी जताई। साथ ही 2022 खरीफ फसलों में हुए खराबे का बीमा क्लेम व मुआवजा को लेकर तीन तीन बार क्षेत्र के किसानों से दस्तावेज जमा करवाने के बाद भी बीमा एवं मुआवजे की राशि राज्य सरकार द्वारा किसानों के खातों में नहीं डाले जाने पर सरकार व सरकार के प्रतिनिधियों पर किसानों ने उदासीनता का आरोप लगाया। साथ ही किसानों ने कहा कि क्षेत्र से केंद्र में सांसद व राज्य सरकार में कैबिनेट मंत्री होने के बाद भी किसानों को बीमा क्लेम व मुआवजा साल भर बाद भी नहीं मिलना किसानों के लिए दुर्भाग्यपूर्ण बात है। बैठक में उपस्थित किसान प्रतिनिधियों ने कहा कि सरकार किसानों की वाजिब मांगों का समाधान करने की बजाय जानबूझकर किसानों को गुमराह कर रही है, जिसका खामियाजा आगामी चुनावों में सरकार को भुगतान पड़ेगा। समिति संयोजक रामचंद्र मीना, राम गोप्तसाया, गंगाधर मीना, उमाशंकर मीना, हेमराज गोड, गोविंद मुंडला, जगदीश ग तम, इंद्रराज मीना, मुकेश भटवाड़ा, जानकी लाल मेघवाल, रामहेत सुखवीर झाड़वा आदि ने कहा कि किसान समस्याओं का शीघ्र समाधान नहीं होगा तो आगामी आने वाले चुनाव में परिणाम निश्चित ही विपरीत होंगे। संयोजक मीना ने कहा कि केंद्र व राज्य सरकार द्वारा किसानों के बीच गत चुनावों में घोषणाएं कर उक्त घोषणाओं को आज तक पूरा नहीं किया गया है। उन्हीं अधूरी घोषणाओं को लेकर संयुक्त किसान संघर्ष समिति के सैकड़ों कार्यकर्ता आगामी विधानसभा चुनाव में किसानों के बीच गांवों-गांवों में जाकर किसानों को लामबंद कर किसान विरोधी लोगों को सबक सिखाने का काम करेंगे। बैठक में उपस्थित किसानों द्वारा सर्वसम्मति से पारित प्रस्ताव में मुख्य रूप से राष्ट्रीयकृत बैंकों से जुड़े किसानों की संपूर्ण कर्ज माफी एवं 2022 खरीफ फसलों का बीमा क्लेम व मुआवजा जारी करना, Chhabra क्षेत्र में वाजिब मांगों पर आंदोलनकारी किसानों पर लगे झूठे मुकदमों को निरस्त करने की पुरजोर मांग सहित आधा दर्जन मांगों को शामिल कर केंद्र और राज्य सरकार से चुनावों से पहले समाधान किए जाने की मांग की गई। इस अवसर पर जगमोहन रिंझिया, उत्तम सिंह, हरिओम मीना, हीरालाल बैरवा, सुरेश रिंझिया, राजेंद्र रामस्वरूप ईश्वरपुरा, दिनेश केवट, रामकिशन भाटी, रामकुवार गुदरावानी, चतुर्भुज झाड़वा, नरेश योगी, रामगोपाल मेघवाल सहित बड़ी संख्या में किसान शामिल थे।